हाय गाइस आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ कि जिम में प्रोडक्ट को कैसे अपलोड करें। तो आइए देखते हैं। सबसे पहले हमने गूगल ओपन कर लेना है और यहाँ पे हमने लिखना है GeM dot G O V dot in. यहाँ पे हमने क्लिक करना है। अभी यहाँ पे ओपन हो रहा है। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे जो लॉगिन है, लॉगिन में क्लिक करना है। लॉगिन में क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे यहाँ पे आपने यूज़र आईडी डा, डालना है अपनी। उसके बाद यहाँ पे कैप्चा डालना है। अभी कैप्चा नज़र नहीं आ रहा है, नज़र आ चुका है। यहाँ पे हमने क्लिक किया। उसके बाद हमने यहाँ पे कैप्चा डालना है, Y seven R F one W. ये हमारा स्मॉल में है सारा, इसलिए ये नहीं उठाएगा। इससे पहले हमने क्या करना है, कैप्स लॉक ऑन करना है। उसके बाद Y seven R F one W. उसके बाद यहाँ पे हमने सबमिट पे क्लिक करना है। सबमिट में जैसे हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पे पासवर्ड डालना है। यहाँ पे पासवर्ड डालने के बाद हमने सबमिट करना है। सबमिट में हम क्लिक करेंगे। ये हमारा जो है डैशबोर्ड ओपन हो गया है। उसके बाद हमने क्या करना है, एक न्यू टैब लेना है। यहाँ पे हमने फिर जिम खोलना है, जिम की वेबसाइट खोलनी है। ये काफ़ी ये ओपन हो रहा है।
ओके, पॉज हो गया, ठीक है, अब ओपन हो रहा है। सारा इसमें नेट ही नहीं चल रहा ढंग से। उसके बाद हम उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे जो भी प्रोडक्ट अपलोड करना चाहते हो उसको यहाँ पे आप, आपने सर्च करना है। जैसे कि मुझे करना है निट्राइल ग्लव्स, यहाँ पे आपने टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पे हमने सर्च करना है। ये सर्च हो रहा है। इस तरीके का कुछ आपके सामने इंटरफेस दिखाई देगा। तो जैसा कि हम देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे ब्रांड नेम है निट्राइल, उसके बाद यहाँ पे जो हमारा निट्राइल कंपाउंडेड रबर सॉल्यूशन है। उसके बाद हमने यहाँ पे देखना है कि क्वांटिटी है मिनिमम क्वांटिटी पर पीस की, तो उसके बाद इसकी रेटिंग ठीक है फोर प्लस है। तो हमने क्या करना है, इस पर सिंगल क्लिक करना है। जैसे ही प्रोडक्ट में हम सिंगल क्लिक करेंगे ये एक ओपन हो गया आप डैशबोर्ड इस तरीके का। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे बिल्कुल सिंपली सा आ रहा है। ओके, तो आइए ले चलता हूँ मैं आपको। अभी यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे आ रहा है। तो हमने क्या करना है, आपने ध्यान से देखना है, यहाँ पे लॉगिन करना है दोबारा से। जैसे ही आप लॉगिन में क्लिक करेंगे आपको कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। अभी आप ध्यान से देखिए, नीचे आइए, सर्कल को नीचे करिए। अब ये देखिए यहाँ पे जो है ये यहाँ पे देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है सेल दिस आइटम. हमने क्या करना है, यहाँ सेल दिस आइटम में जो है क्लिक करना है।
देख कितनी गांड फट रही है इसकी सिस्टम की। अरे सारा प्रोसेस ले रहा ना, देख कितनी तेज चल गया। हम्म
मैं भी सीखूं?
हम्म आ जाए। ठीक। उसके बाद आपको इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपने क्या करना है, ओके करना है। ओके नहीं हो रहा है, हमने क्या करना है, ड्रा को हटा देना है। उसके बाद अब हमने ओके करना है। जैसे हम ओके करेंगे, आप सबसे बड़ी बात जो है यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे, आपका जो जनरल इन्फॉर्मेशन है जो आपको भरनी है वो ऑलरेडी आपको भरी होगी। कैटलॉग इन्फॉर्मेशन भी आपको भरी मिलेगी। प्रोडक्ट का जो स्पेसिफिकेशन होगा, सबसे जो मेन पॉइंट होता है और जो प्रोडक्ट की इमेज होती है वो आपको ऑलरेडी सारा कुछ भरा मिलेगा। सिर्फ आपने क्या करना है, आपने अपना ऑफर देना है कि आप किस रेट से देना चाहते हैं। तो आइए देखते हैं, नीचे आइए सर्कल के थ्रू। सबसे पहले जो आपका मेन रिक्वायरमेंट होगा वो होगा जिस पार्टी से या जिस ब्रांड से आप ग्लव्स ले रहे हैं उनसे आपने क्या करना है, अथॉरिटी लेटर लेना है। वो आपको अथॉरिटी नंबर डाल के अपनी कंपनी का नाम और डेट डाल के देंगे। उसके बाद यहाँ पे हमने अथॉरिटी नंबर डालना है। तो जैसा कि हमारे पास ऑलरेडी है तो हमने यहाँ पे अथॉरिटी नंबर डाल दिया। उसके बाद जो अथॉराइज्ड एजेंसी है जिससे हम ले रहे हैं, जिस पार्टी से, उसका नाम डालना है। यहाँ पे मैं आपका नाम डाल के दिखा देता हूँ। ये है प्रेरणा इंटरनेशनल। उसके बाद यहाँ पे हमने डेट डालनी है। तो जैसा कि मैंने आज ही लिया हुआ है तो हमने यहाँ पे डेट डालना है। जैसे हम यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक डेट आ जाएगा। उसके बाद हमने यहाँ पे क्लिक करना है। हमने कब से ली, कब से लिया है, जो हमें मिला है वो हमें मिला है अक्टूबर से। तो हम बैक मंथ में जाते हैं, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये अक्टूबर मंथ आ गया। यहाँ पे हमारी एक तारीख आ गई, एक दस दो हज़ार इक्कीस से लेके कब तक, ये मैं जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर।
अक्टूबर हमारा वही मंथ जा रहा है तो ज़्यादा हो रहा है, तो हमने जो है सितंबर तक करना है, तीस सितंबर। उसके बाद हम कहाँ कहाँ जो है सर्विस दे सकते हैं, ऑल ओवर वर्ल्ड भी दे सकते हैं, लेकिन हमें सिर्फ इंडिया में देना है, तो हमने इंडिया यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। बाहर क्लिक करेंगे, ये कह रहा है do you want to declare local content as per P P P M L L policy, तो हमने यहाँ पे एस करना है। ये सौ परसेंट मांग रहे हैं, जो आपका लोकल कंटेंट है वो सौ परसेंट होना चाहिए। उसके बाद हमने क्या करना है, यहाँ पे देखो एम आर पी भरने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपका कुछ अपना एम आर पी है तो आप यहाँ पे request M R P change कर सकते हैं, हमें कोई ज़रूरत नहीं है। हमने यहाँ पे अपना रेट डालना है, तो मैं डाल देता हूँ अपना उन्नीस रुपये। ये आपका जो एम आर पी रेट होगा ये आपका दस दिन के अंदर जो है सील हो जाएगा, फिर आप चेंज नहीं कर सकते। तो हमने यहाँ पे जो है डाल दिया है। अगर आप डिस्काउंट देना चाहते हैं तो आप डिस्काउंट दे सकते हैं, जैसे आपने अमेज़ोन या फ्लिपकार्ट में प्रोडक्ट खरीदते हैं, एक के एक के साथ दस परसेंट डिस्काउंट। अगर दो जो है कोई ऑफर नहीं देना।
हमने यहाँ पे
अब बात आती है स्टेट की, कौन से स्टेट में आप जो है इंडिया में सर्विस देना चाहते हैं। तो हम सिर्फ नॉर्थ एरिया में देना चाहते हैं, नॉर्थ एरिया में क्लिक करेंगे और ओके कर देंगे, बट राजस्थान में देना नहीं चाहते, हमने यहाँ पे अनचेक कर देंगे। अब सबसे बड़ी बात यहाँ पे आती है, please select the district if you have not selected. अगर कोई भी एक डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे उस पिन कोड में आप नहीं देना चाहते हो तो आप वहाँ पे पिन कोड डाल सकते हो, हम देना चाहते हैं। तो उसके बाद यहाँ पे जो हमारा है, हमारे पास जो स्टॉक है पंद्रह दिन में वो कितना है, हमारे पास जो स्टॉक पड़ा हुआ है ऑलरेडी वो है दस हज़ार। मिनिमम क्वांटिटी कितनी होनी चाहिए, मिनिमम क्वांटिटी हमें जो है ऑर्डर में दो हज़ार आनी चाहिए। ये है हमारा जो प्रोसेस होगा वो तीन दिन का होगा, हम कर देते हैं पाँच दिन, पाँच दिन में हमें पूरा प्रोसेस करके देना होगा। उसके बाद I have read and agree to all the term and of, ये अंडरटेकिंग होगा, आपने यहाँ पे क्लिक करना है, आपने ये सारा चेक कर लेना है, इसके थ्रू आपने काम करना है। उसके बाद हम यहाँ से बंद कर देते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे चेक किया, इसको बंद किया और यहाँ पे हमने सेव एंड प्रोसीड में क्लिक करना है। जो भी है हमने सिंगल क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे रिव्यू टर्म एंड कंडीशन यहाँ पे क्लिक करना है। जो भी टर्म एंड कंडीशन है वो सारी यहाँ पे आ जाएंगे। एक एक करके यहाँ से डाउनलोड करना है। डाउनलोड करके आपको सारे टर्म एंड कंडीशन पढ़ना है। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि ओके है, सारी सारा कुछ ओके है, ये देखिए सारी टर्म एंड कंडीशन है, चवालीस पेज इसमें है। इसी तरीके से अगर आप देखना चाहेंगे तो बहुत सारे होंगे। उसके बाद जैसे आप यहाँ पे पढ़ लेंगे, यहाँ पे क्या करना है, चेक में क्लिक करना है और यहाँ पे कैप्चा डालना है। कैप्चा हमारा है K C H Y X T. Published में क्लिक करना है। पब्लिश्ड में जैसे हम क्लिक करेंगे ये कुछ समय के लिए प्रोसेस होगा, उसके बाद सबमिट हो जाएगा। सक्सेसफुली सबमिट हो चुका है। अब यहाँ पे दो चीज़ें आ रही हैं, एक आ रहा है डैशबोर्ड, दूसरा आ रहा है अपलोड एंड अदर प्रोडक्ट। अगर हम दूसरा प्रोडक्ट और भी अपलोड करना चाहते हैं तो हम कर सकते हैं यहाँ पे, नहीं हम सीधा डैशबोर्ड में जाएंगे। यहाँ पे चार से छः घंटे में क्या ओके हो जाएगा। सीधा हम देखते हैं क्या हुआ है हमारा जो अपलोड किया हुआ प्रोडक्ट। डैशबोर्ड में क्लिक करेंगे, डैशबोर्ड में हमने क्लिक किया तो यहाँ पे अभी हमारा अगर वेटिंग में देखते हैं तो ये वेटिंग में हमें कुछ नहीं आ रहा है। उसके बाद हम पब्लिश्ड में देख लेते हैं। वाओ, ये हमारा प्रोडक्ट जो है लाइव हो चुका है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे ये प्रोडक्ट बिल्कुल लाइव चल रहा है, मतलब हमारा पब्लिश्ड में है। अगर सेम प्रोडक्ट का हमारा कोई टेंडर है तो हम यहाँ पे बिड कर सकते हैं। यहाँ से आप ओपन करके चेक भी कर सकते हैं। यहाँ पे ये देख लीजिए, यहाँ पे देखिए ये सारा कुछ ये है। तो ये हमारा जो प्रोडक्ट है लाइव हो चुका है। अब हम जैसे मान लेते हैं यहाँ पे हम गए, डैशबोर्ड में गए, ओके किया, इन जो भी एरर है इनको हम काट भी सकते हैं और ओके भी कर सकते हैं। डैशबोर्ड में जाने के बाद दूसरे डैशबोर्ड में जाएंगे। यहाँ पे हम डैशबोर्ड में जाएंगे, डैशबोर्ड में क्लिक करेंगे, हम रिफ्रेश रिफ्रेश कर लेते हैं एक बार, देखते हैं। ये डैशबोर्ड ओपन हो गया है। सर्कल को नीचे लेके आते हैं। ये सारे बिड जो हैं आए हुए हैं। अब मान लेते हैं किसी एक में जो है क्लिक करते हैं। अब मैं आपको जो प्रोसेस बता रहा हूँ वो है पार्टिसिपेंट कैसे करें। तो पार्टिसिपेंट कैसे करना है वो आपको नेक्स्ट video में पता चलेगा। Thank you for watching my video. इस video को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब।